अस्सलाम वालेकुम बच्चों, एक नए टॉपिक के साथ हम फिर हाजिर हुए हैं। हमारा आज का टॉपिक है भाई Electric field. ठीक है जी, इस टॉपिक के अंदर हम कुछ मेन की पॉइंट्स कवर करेंगे, जैसे कि हमारे पास फोर्स फील्ड क्या होती है, नंबर दो फील्ड इंटेंसिटी ये क्या बला है, तीसरी सोर्स चार्ज, चौथी टेस्ट चार्ज, जो कि हमें आगे लेकर जाना है टेस्ट चार्ज को, क्योंकि ये हमारा आगे यूज़ होते रहना है आगे दो चार टॉपिक्स में। नंबर पाँच फील्ड पॉइंट। हमारे पास भाई दो लाज हैं बुक के मुताबिक, एक न्यूटन ग्रेविटेशनल लॉ जो कि दो मैसिव बॉडी के दरमियान में फोर्स की कैलकुलेशन देता है, और दूसरा रिसेंटली कूलम्स लॉ जिसका टॉपिक पूरा मैं अभी कार्ड के साथ अटैच कर देता हूँ, आप ऊपर से देख सकते हो लिंक में। कूलम्स लॉ हमें देता है कि भाई दो चार्ज इसके दरमियान में फोर्स कितनी होगी, जिसकी मैथमेटिकल फॉर्म है के F is equal to के या one over four pi epsilon naught Q one Q two over R square, directional unit vector. ठीक है जी, वन टू। और न्यूटन का gravitational law F is equal to G, G की वैल्यू आपको पता होगी, M one M two over R square unit vector also. तो ये दो लाज हमें कैलकुलेशंस तो दे रहे हैं किस चीज़ की, फोर्सेस की, कि भाई न्यूटन का ग्रेविटेशनल लॉ दो बॉडीज पर फोर्सेस कैसे बताता है, कितनी मिकदार है, किस किस पे डिपेंड करती है, और कूलम्स का इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स की वैल्यू को बताता है कि भाई फोर्स कितनी ज़्यादा लग रही है या कितनी कम लग रही है। बट यहाँ पर एक क्वेश्चन बनता है, वो क्वेश्चन ये है कि अगर आपके पास ये बॉडी एम वन है, ये बॉडी एम टू है, ये चार्ज क्यू वन है, ये चार्ज क्यू टू है, तो कौन सी ऐसी चीज़ है जो यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ फोर्स लाने या ले जाने के लिए पाबंद है? हमने कहा भी क्यों? उसने कहा भाई साहब अगर आप इन दो लाज को देखो तो ये दोनों फोर्सेस नॉन कॉन्टैक्ट फोर्सेस हैं। नॉन कॉन्टैक्ट फोर्सेस का मतलब है कि जैसे वो जादू नहीं करते, ऐसे करके मैंने ऐसे किया और वो पुश करके पीछे गया, वो टेकन थ्री गेम में भी वो बाबा सा है, वो ऐसे करके अपना स्टंट करता है और वो पीछे जाकर गिरता है, तो बगैर हाथ लगाए उसको इतनी दूर धकेल देता है। तो ये जो चीज़ है ये नॉन कॉन्टैक्ट है, मतलब इसने इसको छुआ भी नहीं, इसके ऊपर इसके पास गया भी नहीं, ना इसने इसको छुआ ना इसके पास गया, तो ये अट्रैक्ट रिपेल कर रहा है या ये दोनों एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रही हैं विदाउट एनी कॉन्टैक्ट। तो इनके दरमियान में कौन सी चीज़ है जो इस फोर्स को लाने या ले जाने के लिए पाबंद है? आज उस चीज़ को हमने डिस्कस करना है, उस चीज़ को हम बोलते हैं Electric field. आज हम टॉपिक में आगे देखते हैं कि ये क्या है, कैसे बनती है और इसके पीछे की रीजंस क्या है।
बुक यहाँ पर सेकंड पैराग्राफ में दो क्वेश्चंस उठाती है। एक, number one, origin of these forces, these mean दोनों कूलम की और न्यूटन की, and how these forces transfer from one mass to another. अब बुक के मुताबिक कहती भी पहले क्वेश्चन का आंसर जो है ना वो ढूंढा, मिला नहीं। क्यों? वो कहते हैं भाई इसके पीछे काफ़ी रिसर्च की, नहीं मिला। तो पहले क्वेश्चन का आंसर बुक ही दे देती है हमें, और वो कहती है कि ओरिजिन ऑफ दीज फोर्सेज, वो कहती है कि ये इंट्रिंसिक फोर्सेज हैं, यानी कि आप ऐसे कह लो कि बेसिक फोर्सेज ऑफ नेचर है, ये कुदरत की तरफ से फोर्सेज हैं, इनके पीछे कोई वजह नहीं है कि एक इलेक्ट्रॉन के गिर्द क्यों दूसरे इलेक्ट्रॉन को वो रिपेल कर रहा है, यानी कि इलेक्ट्रिक फोर्स, और एक मैस दूसरी बॉडी को क्यों अट-, अ, जो है अट्रैक्ट कर रहा है, ग्रेविटेशनल फोर्स। क्यों ये है? इंट्रिंसिक फोर्सेज है, कहानी ख़त्म कर देती है बुक, पहले क्वेश्चन को वहीं दफना देती है। लेकिन जो दूसरा क्वेश्चन है, how these forces transfer from one mass to another या वन चार्ज टू अनदर, इसके पीछे की जो रीज़न है, जो एक कंसेप्ट बिल्ड किया गया, थ्योरी बिल्ड की, वो एक बंदे ने बिल्ड की जिसका नाम है माइकल फैराडे, 1791 टू 1867। इस बंदे ने बताया कि भाई ये जो आपका क्वेश्चन नंबर 2 है ना कि भाई ये फोर्सेस कैसे ट्रांसफर हुई, इसके ने एक छोटा सा कंसेप्ट डेवलप किया यहाँ पर, उस कंसेप्ट का नाम है फोर्स फील्ड। फोर्स फील्ड का कंसेप्ट डेवलप करने से ये आपको इस क्वेश्चन का प्रॉपर आंसर दे देता है। इसके कंसेप्ट के मुताबिक अगर हम ग्रेविटेशनल फोर्स की बात करें तो वहां पर इसी फोर्स फील्ड का नाम बन जाता है ग्रेविटेशनल फील्ड, और अगर हम कूलम की फोर्स के लिए बात करें तो यही फोर्स फील्ड का नाम कन्वर्ट हो जाता है इलेक्ट्रिक फील्ड में। और आज का हमारा टॉपिक है electric field. Gravitational field first year में आ जाती है, वहां पर आप पढ़ लेना, चैप्टर नंबर 5 के अंदर थोड़ी सी इसकी हाव ना हुआ है। लेकिन हमारा जो टॉपिक है वो है इलेक्ट्रिक फील्ड के भाई इलेक्ट्रिक फोर्स एक जगह से दूसरी जगह कैसे ट्रांसफर हो रही है। ठीक है जी। अब इलेक्ट्रिक फोर्स को पढ़ने के लिए सबसे पहले हम एक एग्जाम्पल लेते हैं, उसको समझते हैं, देन फिर हम अपने टॉपिक की तरफ आते हैं।
लेट्स सपोज हमारे पास भी दो बॉडीज़ है, एक बॉडी है जी ए और एक बॉडी है जी बी। जो बॉडी ए है इसके ऊपर है जी पॉजिटिव चार्ज, हम सपोज कर लेते हैं बॉडी बी के पास भी है जी पॉजिटिव चार्ज, और इनके दरमियान में हम एक पर्दा लगा देते हैं, पर्दे में रहने दो, चेहरा ना दिखाओ। लेकिन इधर वो रोला नहीं है, इधर पर्दे के अंदर भी रहेगा तब भी वो फोर्स लगाएगा और पर्दे के बाहर भी रहेगा तब भी वो फोर्स लगाएगा। हम क्या करते हैं, धीरे धीरे से इस बॉडी बी को बॉडी ए की तरफ लेके जाते हैं, यानी कि इस बॉडी बी का मतलब है इलेक्ट्रिक फोर्स लगेगी क्योंकि इसके ऊपर है पॉजिटिव चार्ज, पॉजिटिव और पॉजिटिव आपस में क्या करते हैं, एक दूसरे को रिपेल करेंगे। तो जैसे ही मैं इसको इसकी तरफ लेके आऊँगा तो बॉडी ए इसको क्या कर देगी, रिपेल, और वो उधर जाने की बजाय जैसे छोड़ूंगा इस तरफ आ जाएगा। अब ए को कैसे पता चला कि यार इसकी तरफ कोई पॉजिटिव चार्ज आ रहा है? या हम ऐसे कर लेते हैं कि अगर मैं इस चार्ज को नेगेटिव कर देता हूँ तो जैसे मैं इसको बॉडी बी ए की तरफ लेके जाऊँगा तो हल्का सा लेके जाऊँगा, बॉडी ए खुद ब खुद इसे खींच लेगी अपनी तरफ, हालांकि दरमियान में तो पर्दा है। इसका मतलब है कि बॉडी ए को किसी ने तो इन्फॉर्मेशन दी कि उसके पास क्या आया, पॉजिटिव चार्ज, या उसके पास क्या आया, नेगेटिव चार्ज। और यही कंसेप्ट हमने अब समझना है कि बॉडी ए को, यानी कि आप ऐसे समझ लो बॉडी ए का हमने खबरी ढूंढना है जो उसको ये इन्फॉर्मेशन बता रहा है बगैर देखे बॉडी बी को। इस कंसेप्ट के मुताबिक जो बॉडी ए है ना भाई, ये क्या करती है, ये जैसे ही किसी जगह पर गई है, यानी कि इस बॉडी ए पर हमारे पास चार्ज है, ये जैसे किसी जगह पर जाएगी ये अपनी स्पेस को, जिस स्पेस में हम इसे रखेंगे, ये स्पेस को क्या कर लेती है, मॉडिफाई कर लेती है। अब मॉडिफाई का मतलब है कि स्पेस को अपने मुताबिक चेंज कर लेती है जो कि हमें नज़र नहीं आ रही होती। अब जब ये अपनी स्पेस को मॉडिफाई कर लेती है तो ये अपने गिर्द क्या बना लेती है, एक बॉडी है फील्ड। अब चूंकि ये चार्ज है तो इस फील्ड का नाम पड़ जाता है Electric field, और ये अपनी इर्द गिर्द की स्पेस को उस फील्ड से क्या कर लेती है, फिल कर लेती है। अब थ्योरी के मुताबिक वो कहता है ये जिस फील्ड से इसने फिल किया है, ये डॉट्स फील्ड शो कर रहे हैं, जिस फील्ड से इसने फिल किया है Electric field, वो चार्ज की इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी है। मतलब ये भी कुदरत की तरफ से प्रॉपर्टी है कि अगर आप कहीं पर चार्ज रखोगे तो जहाँ पर भी रखोगे उस चार्ज ने अपने गिर्द क्या बना लेनी है, Electric field बना लेनी है। और Electric field स्पेस में बन जाएगी। स्पेस का मतलब है वो Electric field थ्री डायमेंशन होगी। अगर हम, अ, बोर्ड की बात करें तो बोर्ड पे तो टू डायमेंशन बनेगी अक्सर वाई, लेकिन अगर हम स्पेस की बात करें तो वो हकीकत में थ्री डायमेंशन स्पेस है। इसका मतलब है कि अब जैसे ही कोई और बॉडी उसकी स्पेस में लाओगे, यानी कि उसकी मॉडिफाई एरिया में लाओगे, तो वो मॉडिफाई एरिया के अंदर चेंज की वजह से डिटेक्ट कर लेती है कि भाई कोई दूसरा चार्ज आया और उस पर क्या लगानी है, फोर्स। उससे उसको नेचर भी पता चल जाती है कि जो दूसरा चार्ज आया वो पॉजिटिव है या नेगेटिव। ये जो फील्ड है ये एक ऑरा की लाइक होती है, लाइक एन ऑरा।
that extends through space. अब हम इस एग्जाम्पल को थोड़ा मॉडिफाई करके ना अपनी वर्डिंग में चेंज करके साइंस की तरफ लेके आते हैं। सपोज जो हमारे पास चा बॉडी ए थी उसके ऊपर है जी charge क्यू। अब हम इसको अपनी सिस्टमेटिक एग्जांपल की तरफ लेके आते हैं। जो बॉडी ए है इसके ऊपर हम सपोज कर लेते हैं अभी charge क्यू है, तो हकीकत में हम charge क्यू को लेके आए। जैसे ही हम इस charge क्यू को लेके आए इधर, तो इसने अपने गिर्द क्या बनाई, अपनी स्पेस सराउंडिंग को मॉडिफाई किया और इसके अंदर क्या बना लिया, एक Electric field बना ली जो कि स्पेस में एक्सटेंड हो गई और थ्री डायमेंशन स्पेस में ये फील्ड क्या हो गई, एक्सटेंड हो गई। अब इस charge को आप जहां पर भी लेके जाओगे ये अपने गिर्द क्या बना लेगा, एक फील्ड बना लेगा। और इस फील्ड का काम क्या है कि ये फील्ड किसी भी दूसरे charge पर क्या बनाएगी, एक force उसको एक्सपीरियंस करवाएगी। और ये जो क्यू charge है, इस charge का इधर नाम क्या रखेंगे अब हम, सोर्स charge। क्यों? क्योंकि यही वो charge है जिसकी वजह से electric field का सोर्स बन रहा है, यानी कि सोर्स मिल रहा है। अब इसकी electric field हमें नज़र तो आ नहीं रही, तो कैसे पता चलेगा अभी इसके गिर्द फील्ड है? तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, कोई सेकंड बॉडी लानी पड़ेगी जिसके ऊपर charge था। उस बॉडी का नाम हमने बी रखा था और इधर उस बॉडी के ऊपर जो charge है उस charge का नाम रखेंगे क्यू नॉट। क्यू नॉट को इधर हम नाम देती है बुक जी टेस्ट charge। क्यों? क्योंकि ये फील्ड को क्या करना है, टेस्ट के भाई फील्ड है या फील्ड नहीं है। अब इस टेस्ट charge की ना भाई दो प्रॉपर्टीज होंगी। सबसे पहले तो ये स्मॉल इन साइज होगा, नंबर दो ये पॉजिटिव charge होगा। अब इसके पीछे भी दो रीज़न है कि ये इसकी दो प्रॉपर्टीज़ क्यों ज़रूरी है। आपको ऐसा टेस्ट, आपको ऐसा टेस्ट charge क्यों चाहिए जिसके पास यही दो प्रॉपर्टीज हो, वही टेस्ट charge कहलाएगा। पहली जो है ना प्रॉपर्टी, उसके पीछे तो एक बड़ी सॉलिड रीज़न है, स्मॉल इन साइज, कि इसका साइज सोर्स charge की निस्बत बहुत छोटा हो। अगर इसका साइज इस सोर्स charge की निस्बत बड़ा होगा तो क्या ये इसे धक्का मारेगा या इसे धक्का मार देगा? ये अपनी एक फील्ड बना लेगा और अपनी फील्ड के मुताबिक ये इसको धक्का मारेगा बनिस्बत के खुद धक्का मारने के। दूसरा ये भी हो सकता है कि अगर इसका साइज़ बड़ा हुआ तो जाहिर सी बात है इसके गिर्द की फील्ड भी बड़ी होगी और फील्ड की वजह से ये इसकी फील्ड को क्या कर देगा, डिस्टॉर्ट कर देगा। और हमने कैलकुलेशन तो अपने सोर्स charge की करनी थी। ये थी पहली रीज़न। दूसरी रीज़न है positive charge। Positive charge क्यों गए? क्योंकि उस ज़माने के अंदर जब भाई साहब ने एक्सपेरिमेंट किया, माइकल फैराडे साहब ने, तो उस एक्सपेरिमेंट के मुताबिक लोगों को पॉजिटिव चार्ज का ही पता था, जिसे हम गर्म तार बोलते हैं, गर्म कन्वेंशनल करंट बना। नेगेटिव चार्ज के बारे में लोगों को इल्म नहीं था। क्यों? क्योंकि वो समझते थे कि भाई सारा कुछ पॉजिटिव चार्ज की वजह से ही होता है, एटम का स्ट्रक्चर तब रिवील भी नहीं हुआ था, तो वो पॉजिटिव चार्ज के मुताबिक उन्होंने पॉजिटिव चार्ज, तो आप पे भी डिपेंड करता है, आप नेगेटिव ले लो। ये कोई म-, ए, ऐसे कह लो कि लोहे पे लकीर काम नहीं है या कि ये पॉजिटिव ही लेना है नेगेटिव, लेकिन बुक चूंकि पॉजिटिव लेके चले तो इसलिए हम भी इसे क्या ले लेते हैं, स्मॉल पॉजिटिव चार्ज, और इसका नाम क्या पड़ जाएगा, टेस्ट चार्ज। अब जैसे ही ये टेस्ट चार्ज इस क्यू चार्ज की तरफ जाएगा, जो हमने ये चार्ज दिया ये पॉजिटिव चार्ज है, तो ये पॉजिटिव चार्ज इस टेस्ट चार्ज और टेस्ट चार्ज भी पॉजिटिव है, तो इसको क्या करेगा, इसके ऊपर फोर्स लगाएगा और इसको क्या करेगा, रिपेल। अब ये जो दो चार्जेस के दरमियान में इंटरेक्शन हो रही है, इंटरेक्शन ये भाई दो स्टेप में हो रही है, टू स्टेप्स आर इन्वॉल्व्ड। पहला स्टेप क्या है? पहला स्टेप ये था कि जो चार्ज क्यू है it creates its electric field, और दूसरा स्टेप क्या था कि electric field exerts force on Q naught. यहाँ ऐसे कह लो कि जो क्यू वन है, सॉरी क्यू वन कह रहा हूँ, जो चार्ज क्यू है वो पहले स्टेप में अपने गिर्द एक फील्ड बना लेता है, स्पेस को मॉडिफाई करने का जहाँ पर भी जाएगा, और जो क्यू नॉट है ये जैसे ही इसकी स्पेस में दाखिल होगा, मीन्स के इसकी मॉडिफाई स्पेस में दाखिल होगा, तो वहाँ पर पड़ी Electric field उसके ऊपर क्या लगाएगी, फोर्स। सिंपल वर्ड्स में हम ये कह सकते हैं कि ये जो आपकी Electric field है ये दो चार्जेस के दरमियान में पोस्टमैन का काम कर रही है, कि एक जगह से फोर्स पकड़ के दूसरी जगह पर पहुंचा रही है। अब आपको वैसा क्यू नॉट जो है वो भी तो फोर्स में, जाहिर सी बात है उसने भी फोर्स लगानी, उसकी भी फील्ड है, तो इन दोनों की फील्ड्स या उसकी फील्ड या उसकी फील्ड पोस्टमैन का काम करते हैं, उसकी फोर्स पकड़ा कर उधर और उसकी फोर्स पकड़ा कर उधर भेज रही है। वो पॉइंट जहाँ पर क्यू नॉट पे फोर्स लगेगी क्यू की वजह से, या वो पॉइंट Electric field में जहाँ पर किसी भी दूसरे पॉइंट चार्ज पर या चार्ज पर क्या लगती है, फोर्स लगती है, उस पॉइंट को बोलते हैं फील्ड पॉइंट। अब दूसरा यहाँ पर एक सवाल उठता है, क्या ये जो फील्ड पॉइंट्स हैं ये एक चार्ज के गिर्द सेम रहते हैं? मतलब कि हर फील्ड पॉइंट के ऊपर जो फोर्स की मिकदार है, जो शिद्दत है, वो सेम रहेगी या डिफरेंट होगी, और वो शिद्दत किस पे डिपेंड करेगी, आने वाले चार्ज पर यानी कि टेस्ट चार्ज पर या सोर्स चार्ज पर। इस शिद्दत को हमारी बुक नाम देती है Electric field intensity. Intensity का वैसे भी मतलब होता है भाई शिद्दत, तो ये जो शिद्दत है इसको मैं इधर लिखता हूँ जी Electric field intensity. अब ये जो शिद्दत है ये क्या होती है? ये होती है कि भाई इसको हम बुक ई से जाहिर करते हैं, ये होती है अभी फोर्स, कितनी फोर्स लग रही है पर यूनिट चार्ज पर। तो यहाँ पर फोर्स लगाने वाले कौन भाई साहब हैं? क्यू, और लग किस पर रही है? क्यू नोट पर। तो कितने क्यू नोट पर कितनी फोर्स लग रही है वो कहलाती है उस पॉइंट की Electric field intensity. तो अगर आप गौर करो तो ये फोर्स एक वेक्टर क्वांटिटी है, चार्ज स्केलर क्वांटिटी है, तो जाहिर सी बात है वेक्टर को स्केलर डिवाइड करेगा, जवाब क्या आएगा? वेक्टर। तो इसका मतलब क्या हुआ कि electric field intensity is a vector quantity. इसकी डायरेक्शन भी होगी, इसकी मैग्नीट्यूड भी होगी। जो इसकी डायरेक्शन होगी वही होगी जो फोर्स की होगी, मतलब ये जब इसे धक्का मारेगा तो बाहर की तरफ होगी, जिसका मतलब है इस पॉइंट पर जो डायरेक्शन बनेगी वो आउटवर्ड बनेगी, और अगर इनवर्ड हुआ नेगेटिव चार्ज हुआ तो अंदर की तरफ बनेगी, तो डायरेक्शन भी अंदर की तरफ बनेगी। दूसरा, इसकी मैग्नीट्यूड किस पे डिपेंड करेगी, कितनी फोर्स लग रही है कितने चार्ज के ऊपर। और यहाँ से आप इसके यूनिट भी निकाल सकते हो, यूनिट बन जाएंगे, फोर्स के यूनिट क्या बनते हैं जी, न्यूटन, और इसके कूलम, तो न्यूटन पर कूलम। इसके आगे जाके हम एक और यूनिट भी पढ़ेंगे जो होते हैं जी newton per coulomb, which is equal to volt per metre. तो ये हम आगे जाके पढ़ेंगे पोटेंशियल ग्रेडियंट में। अब कूलम्स लॉ के मुताबिक अगर मैं इन दो चार्जेस की इंटरेक्शन का फार्मूला लिखूं तो वो फोर्स आ जाएगी F is equal to vector form में one over four pi epsilon naught into Q one यहाँ पर आ जाएगा क्यू और क्यू टू यहाँ पर आ जाएगा Q naught over R square is equal to R one two इसका यूनिट वेक्टर। यहाँ पर आर वन टू, वहाँ पर हमने आर क्यू वन क्यू टू लिया, तो यहाँ पर मैं सिंपल लिख दूंगा आर यूनिट वेक्टर। क्या इस फार्मूले को मैं मॉडिफाई कर कर कुछ यूं लिख सकता हूँ कि E is equal to one over Q naught into F. अब आप इस एफ की वैल्यू के इधर ज़रा पुट करें तो यहाँ पर one over Q naught as such into क्या बनता है one over four pi epsilon naught Q Q naught over R square into R unit vector. Q naught Q naught से कैंसिल हो गया, तो ये एक्सप्रेशन यहाँ पर चेंज होकर किस शक्ल में कन्वर्ट होता है, E is equal to vector form one over four pi epsilon naught Q over R square into R unit vector. तो इसका मतलब ये बना कि Electric field ये तो हाई कांस्टेंट, तो डिपेंड किस पे करती है, सिर्फ और सिर्फ आपके सोर्स चार्ज की क्वांटिटी पर, एंड इन्वर्सली पड़ती है किसके, square of the distance, distance के स्क्वायर के। तो जितना ज़्यादा आप दूर जाते जाओगे Electric field उतनी कम होती जाएगी। तो बुक की साइड पे आपको एक डायग्राम सी नज़र आ रही होगी इस तरह की, तो आप देखेंगे कि जो डॉट्स हैं वो चार्ज के करीब उनकी या मिकदार है वो बहुत ज़्यादा है, और जैसे जैसे आप देखोगे वो दूर होंगे चार्ज से तो वही उनकी जो स्ट्रेंथ है वो शो कर रही है कि भाई डॉट्स कम हो रहे हैं। इसका मतलब है कि दूर जाते हुए चार्ज से फील्ड कम होगी। अगर नहीं तो इसको हम करते हैं मैथमेटिकली, क्या ये चीज़ कांस्टेंट है? तो E is equal to constant into Q over R square and E इन दोनों को मिलाएं तो ये वाला सिंबल आएगा, तो Q over R square. It means electric field intensity directly proportional to the magnitude of charge and inversely proportional to the square of the distance. यहाँ पर आपकी बुक का टॉपिक ये एंड हो जाता है। नेक्स्ट हमारे पास टॉपिक आ जाएगा जी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन्स, वो इंशाल्लाह हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।